जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का आप ही के YouTube channel iPaper classes में। तो बच्चों, indian navy 2024 का जो आप सभी का नोटिफिकेशन है वो जल्दी ही आप सभी का लॉन्च होने वाला है, जिसके रिगार्डिंग मैं आप सभी को सारी जानकारी सेशन में देने वाला हूँ। टेंथ पास बेसिक Qualification पर आप सभी की नई भर्ती बच्चों जल्दी ही लॉन्च होने वाली है, थ्रू किसके बच्चों द्वारा, आप सभी के indian navy भारतीय नौसेना के द्वारा। अब इसकी दोस्तों एक आप सभी की पहले भी वैकेंसी जारी हो चुकी थी, जो दोस्तों जिसका भी रिजल्ट पेंडिंग हालांकि। अब वो वैकेंसी कौन सी थी दोस्तों, मैंने आप सभी को उसका तो आपको पता ही होगा, indian navy के ट्रेड्समैन, चार्जमैन और सीनियर ड्राफ्टमैन की आप सभी की वैकेंसी जारी हुई थी, जिसका बच्चों रिजल्ट अभी पेंडिंग है। ठीक है, बाकी सारा प्रोसेस हो चुका है, बस रिजल्ट, रिजल्ट पेंडिंग है, then after बच्चों उसकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। अब दोबारा बच्चों आप सभी की एक नई वैकेंसी indian navy में आ रही है। चलिएगा सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। जो भी बच्चे दोस्तों नए विजिट कर रहे हैं, अगर आप डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं या एनी अदर कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप सभी पहले ही बारी में बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, आपको जो भी क्लासेस होंगी फ्यूचर्स में उनकी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। ठीक है, तो चलिए गाइस, मैं आप सभी को बच्चों सबसे पहले ओवरव्यू बताने की कोशिश करूंगा बच्चों इस वैकेंसी के बारे में। ठीक है, जो भी सारी जानकारी होंगी एक ही सेशन में आपको मिल जाएंगी। indian navy की बच्चों आप सभी की वैकेंसी आने वाली है। वेट अ सेकंड, किसकी बच्चों, एमआर की। अब इसमें एमआर की भी बच्चों पोस्ट होंगी आप सभी की और एसएसआर की भी पोस्ट होंगी। ठीक है, इससे पहले जो आप सभी की वैकेंसी आई थी वो ट्रेड्समैन मेट की थी और इसमें चार्जमैन सीनियर ड्राफ्टमैन की थी। उसके बाद बच्चों आप सभी की जो indian navy में वैकेंसी आ रही है वो इससे पहले बच्चों navy ssr और एमआर से पहले एक छोटी वैकेंसी और आई है बच्चों नेवी में ही फायरमैन की। ठीक है, बट उनकी पोस्ट ज़्यादा नहीं थी बच्चों, चालीस पोस्ट पर फायरमैन की आप सभी की वैकेंसी जारी हुई थी, जो दोस्तों आप सभी को पता चल ही गया होगा। उसके बाद बच्चों आप सभी की एक बड़ी वैकेंसी आ रही है, किसके बच्चों, जो स्कीम है आप सभी की अग्निपथ स्कीम, उसके थ्रू आप सभी की वैकेंसी जारी होने वाली है indian navy की। ठीक है, जिसमें दोस्तों एमआर की आती है और एसएसआर की आप सभी की वैकेंसी जारी होती है। चलिए आगे बच्चों बात कर लेते हैं, लॉन्च्ड कौन करता है, तो बच्चों मिनिस्ट्री ऑफ होम यानी कि बच्चों आप सभी के डिफेंस की है पहली बात तो ये, तो मिनिस्ट्री अफेयर्स की या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत बच्चों ये वैकेंसी आती है, जिसमें पोस्ट आप सभी की एमआर की रहेगी और एसएसआर की रहेगी। ठीक है, दो बड़ी भर्ती आप सभी के सामने आएंगी। वैकेंसी का बच्चों अभी कोई भी मतलब पोस्ट डिफाइंड नहीं है, मैं आपको बता दूं सीधा सीधा, और कुछ भी हवा हवाई नहीं करेंगे कि पाँच हज़ार भर्ती आ जाएंगी, आने को सौ भर्ती भी आ सकती हैं। ठीक है, पिछले बैच में दो हज़ार तेईस वाले में जो पहला बैच आया था उसमें सौ ही भर्ती आई थी, तो आने को बच्चों आप सभी की पाँच सौ भी आ सकती है, छः सौ भी आ सकती है और अप्रोक्सीमेट एक हज़ार भी आ सकती है। तो ये डिफाइंड नहीं है बच्चों। ठीक है, जो आपकी इंपॉर्टेंट जानकारी है उसकी बात करेंगे। यहाँ पर जो बच्चों आप देख रहे हैं टाइम स्पैन आपका कितना रहने वाला है इस वैकेंसी में, चार साल का। जो आपका पूरा टेन्योर है, जो आपका टाइम पीरियड रहेगा इस वैकेंसी में, वो बच्चों रहेगा आप सभी का चार साल का, जो अग्निपथ स्कीम के थ्रू आप सभी को पता ही है। ठीक है, उसके बाद बच्चों हम एक बात कर लेते हैं मिनिमम Age Limit की। अब कम से कम जो बच्चों की उम्र होनी चाहिए वो होनी चाहिए कितनी, साढ़े सत्रह साल। ठीक है, साढ़े सत्रह साल के जो भी बच्चे हैं जो साढ़े सत्रह साल पूर्ण कर चुके हैं वो इस वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे।
सीधी सीधी बात, ठीक है। आगे बच्चों सैलरी की बात करूं, अब इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कितने से कितने बीच की आपकी Age Limit, एज होनी चाहिए, ठीक है, बॉर्न डेट भी बताऊंगा। सैलरी बात कर ले, सैलरी आप सभी की कितनी रहती है, तो पहली साल, दूसरी साल, तीसरी साल, चौथी साल, चार साल का टेन्योर है और पहले साल में आपको तीस हज़ार पर मंथ मिलता है। सेकंड आपकी जब ईयर आती है तो बच्चों तैंतीस हज़ार हो जाता है, और थर्ड ईयर आती है तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ हो जाता है, और फोर्थ ईयर आती है तो आप सभी के चालीस हज़ार सैलरी हो जाती है। देन आफ्टर जो बच्चों आप सभी को जो बच्चों अग्निपथ स्कीम के थ्रू जो आप सभी को सेवानिधि के अंतर्गत बच्चों जो एक अमाउंट मिलता है वो पूरा कितना होता है उसके बारे में भी बात करेंगे। चलिए मैं आपको नीचे लेकर चलता हूँ, महत्वपूर्ण जानकारी सारी दूंगा। अभी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कुछ भी अनाउंस नहीं है बच्चों, सीधा सीधा बता दूँ। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, चाहे मैं Age Limit की बात करूँ तो Age Limit आप सभी के बच्चों कितनी होनी चाहिए, एक नवंबर दो हज़ार दो से, ठीक है, तीस अप्रैल दो हज़ार छह के बीच में जो भी बच्चे आ रहे होंगे वो बच्चे इस फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। तो ये बच्चों आप सभी के सामने मैंने लिख दिया है क्या, ये है बच्चों Age Limit, वो भी बॉर्न डेट। आप इसके बीच में यदि इन बिटवीन आपकी बॉर्न डेट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एक नवंबर दो हज़ार दो से बाद की होनी चाहिए और तीस अप्रैल दो हज़ार छह से पहले की होनी चाहिए आपकी क्या जो जन्म है बच्चों, ठीक है। और साढ़े सत्रह साल आपकी उम्र पूरी होनी चाहिए, कितनी, साढ़े सत्रह साल। आगे बच्चों बात कर लेते हैं नेक्स्ट सिलेक्शन प्रोसेस की। बच्चों यहाँ पर बात कर ले तो selection process navy MR Agniveer recruitment 2024 selection process की बात करें तो इसमें बच्चों जो कैंडिडेट जो शॉर्ट लिस्टिंग होते हैं, सबसे पहले शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट बच्चों कहाँ पर जाते हैं, सीबीटी पर, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। देन आफ्टर बच्चों आप सभी का पीईटी होता है, एफिशिएंसी टेस्ट होता है, इसकी यहाँ पर आपकी क्षमता चेक करी जाती है, ठीक है, आपकी रनिंग कैसी है, आप कितनी पुशअप्स मार सकते हैं, आप बैठक कितनी लगा सकते हैं, ठीक है बच्चों, तो ये एफिशिएंसी होती है। देन आफ्टर आपका बच्चों फिजिकल मेजरमेंट होता है, पीएमटी होता है, फिजिकल मेजरमेंट या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है, जिसमें आप सभी की हाइट वगैरह चेक की जाती है, ठीक है, जो स्टैंडर्ड पैरामीटर होते हैं। उसके बाद आप सभी का बच्चों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, देन आप सभी का मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। मेडिकल एग्जामिनेशन पहले हो जाएगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ये चेंज हो सकते हैं। बाकी दोस्तों आपका प्रोसेस सेम ही रहने वाला है, ठीक है। एग्जाम पैटर्न की यहाँ पर बात कर लें बच्चों तो इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए, क्योंकि यहीं से ही आपका सिलेक्शन होने वाला है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। एग्जाम पैटर्न की बात करें, हालांकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन बच्चों आ जाएगा आप सभी का। यहाँ पर बच्चों टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहते हैं पचास, ठीक है। कंप्यूटर बेस्ड जो आप सभी का एग्जामिनेशन होता है, इसमें बच्चों कितने क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जामिनेशन में, पचास क्वेश्चन आएंगे, और वो पचास क्वेश्चन आप सभी के कैसे होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है, कैसे होंगे बच्चों, वो आप सभी के ऑब्जेक्टिव होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, क्लियर। चलिए आगे उसके बाद बच्चों हम बात करें, ये जो पचास क्वेश्चन होंगे ये आपके बोथ ऑफ लैंग्वेज में होंगे, हिंदी में भी होंगे, इंग्लिश में भी होंगे, ठीक है। अब टाइम ड्यूरेशन जो आपको मिलेगा ना एग्जामिनेशन में, वो मिलेगा तीस मिनट का, यानी कि तीस मिनट में आपको कितने बच्चों, तीस मिनट में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, पचास क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी के लिए। हालांकि सिलेबस बच्चों इतना हार्ड है नहीं, मैं आपको बता दूं, बट हार्ड भी बोल सकते हैं और ईजी भी बोल सकते हैं। यहाँ पर हम बच्चों निगेटिव मार्किंग की बात करें तो आपका कितना डिडक्शन होगा, तो वन फोर्थ का डिडक्शन यहाँ पर होने वाला है। ठीक है बच्चों, कितना, वन फोर्थ का, जिसे आप बोल सकते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव भी आप इसे बोल सकते हैं वन फोर्थ को। ठीक है, यानी कि एक क्वेश्चन यदि आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक सही वाला जो क्वेश्चन होगा ना वो भी कट जाएगा बच्चों। ठीक है, चार यदि आप रॉन्ग करते हैं क्वेश्चन तो आपने जो एक सही भी किया है ना वो भी आपका गलत हो जाएगा। इसे ही वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग कहते हैं। जिन बच्चों को नहीं पता है उम्मीद है पता चल गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे आगे बच्चों सब्जेक्ट की बात करें कि आपके एग्जाम में सिलेबस जो आता है साइंस एंड मैथमेटिक्स प्लस में आपका जीके, पचास क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, अब पचास क्वेश्चन में डिस्ट्रीब्यूशन होता है आप सभी का साइंस का, मैथमेटिक्स का और आपका जीके का। बच्चों पचास क्वेश्चन पचास ही मार्क्स के होते हैं और टाइम मिलता है तीस मिनट का। ठीक है, जिसमें बच्चों साइंस है आप सभी का, मैथमेटिक्स है और जीके है। और ऑलरेडी बच्चों हम तीनों की तैयारी आपको बहुत ही बेहतर वे में कई एग्जाम्स की तैयारी करा चुके हैं और मोस्ट ऑफ द बच्चों सिलेक्शन भी काफ़ी सारे दिए हैं। ठीक है, तो आप सभी बिल्कुल भरोसा कर सकते हो। तो सभी बच्चे चैनल से जुड़ जाना और क्लासेस के लिए, ठीक है, सभी बच्चे मैक्सिमम टू मैक्सिमम कमेंट करना और सबसे पहले चैनल से जुड़ जाना। ठीक है, सभी बच्चे कमेंट कर देना कि क्लासेस के लिए कितने स्टूडेंट्स रेडी हैं। नेवी की ऑलरेडी हम तैयारी करा चुके हैं, आप सभी को पता है, नेवी की भी करा चुके हैं बच्चों और इंडियन आर्मी की भी करा चुके हैं। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं आप फिजिकल के बारे में। एलिजिबिलिटी यहाँ पर बच्चों रह गई, एलिजिबल आपके लिए, एलिजिबल कैसे होंगे, यानी कि आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो मैं आपको बता देता हूँ सीधा सीधा टेंथ पास होना चाहिए। लो बच्चों, ठीक है, क्या होना चाहिए आपकी ये जो एजुकेशन Qualification है, किसी भी यानी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से ऑल इंडिया में आप सभी के पास टेंथ होनी चाहिए। अगर आपने टेंथ पास कर रखी है तो आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। ठीक है, उसके बाद बच्चों यहाँ पर आता है आप सभी का फिजिकल फिटनेस टेस्ट। चलिए अब फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में बात करें, सबसे पहले तो एफिशिएंसी टेस्ट है जो पीएटी होता है आप सभी का। तो इसमें बच्चों रनिंग है। यदि हम मेल कैंडिडेट की बात करें और फीमेल कैंडिडेट की बात करें, दोनों की यहाँ पर रनिंग भी दे रखी है, स्क्वाट्स भी दे रखा है आप सभी का, उठक बैठक बोलते हैं, पुशअप्स भी हैं और आपकी बच्चों बाकी जो सेट्स अब तो ये तो है ही नहीं। ठीक है, तो 1.6 किलोमीटर की रनिंग जो बच्चों आपकी रनिंग है ना, इसकी ये जो मतलब जो आपकी रनिंग है ये फिक्स है। ठीक है, 1600 मीटर की रनिंग फिक्स है, बस टाइम अलग है। मेल वालों को जो टाइम मिलेगा वो साढ़े छः मिनट का मिलेगा और फीमेल वालों को जो टाइम मिलेगा वो आठ मिनट का मिलेगा। और कितनी दौड़ है, 1600 मीटर की दौड़ है। ठीक है, आगे बात करें मेल वालों को 20 उठक बैठक लगानी है बच्चों, फीमेल वालों को 15 उठक बैठक लगानी है। ठीक है, पुशअप्स की बात करें तो मेल वालों के लिए ही केवल पुशअप्स हैं, वो भी 12। ठीक है, फीमेल वालों के लिए पुशअप्स नहीं है और सिट्स अप्स भी नहीं है बच्चों। बाकी मैं आपको बता दूं, साढ़े छः मिनट में मेल वालों को सोलह सौ मीटर की दौड़ मारनी है, ठीक है, फीमेल को आठ मिनट में, और स्क्वाट्स अप्स जो मारने हैं मेल वालों को बीस मारने हैं, फीमेल को पंद्रह मारने हैं, और पुशअप्स जो है वो बारह हैं बच्चों, किन के लिए, मेल वालों के लिए, और जो आपकी सिट्स अप्स हैं वो फीमेल वालों के लिए है दस। Clear, I hope so clear है। आगे बच्चों हाइट के बारे में बात कर लेते हैं। तो हाइट की यदि हम यहाँ पर बात करते हैं तो मेल कैंडिडेट जो है ना ठीक है, उनके लिए चाहे एसएसआर की बात हो, दोनों के लिए है बच्चों ये, ठीक है, चाहे एमआर की बात हो। तो एसएसआर और एमआर, यदि हम एसएसआर की बात करते हैं तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर फीमेल की हाइट होनी चाहिए, चाहे एमआर की हो, सॉरी मेल की हाइट, ठीक है, कितनी है, मेल की हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, और यहाँ पर फीमेल की बात करें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर। तो ये दोनों हाइट का आप सभी का, इसे बोलते हैं बच्चों पीएसटी, ठीक है, या पीएमटी, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, क्योंकि आपका स्टैंडर्ड पैरामीटर हो गया बच्चों। क्लियर। चलिए, तो ये दोस्तों आपका थोड़ा सा फिजिकल हो गया, ठीक है, और उसके बारे उसके बाद आपका सिलेबस भी हो गया, Age Limit के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। देन आफ्टर बच्चों मैंने आपको पीएसटी एंड पीईटी के बारे में बता दिया। चलिए आगे आप सभी का आ जाता है जो लास्ट जो बचता है वो बचता है बच्चों आपका मेडिकल, ठीक है। मेडिकल पैरामीटर क्या क्या होता है, तो मेडिकल की यदि हम यहाँ पर बात करते हैं तो बच्चों जो आप सभी के विदाउट ग्लासेस होना चाहिए आई टेस्ट और विद ग्लासेस होना चाहिए वो आपके सामने है। यदि विदाउट ग्लासेस है तो आपका बच्चों बेटर आइज जो होनी चाहिए वो सिक्स बाई सिक्स की होनी चाहिए, और आपकी जो वर्स्ट आई होनी चाहिए बच्चों सिक्स बाई नाइन की होनी चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अगर आप विद ग्लासेस जा रहे हैं, अगर आपका चश्मा लगा हुआ है तो बेटर आई सिक्स बाई सिक्स की ही होनी चाहिए, और जो रोस्ट आई है ना वो यहाँ पर हो जाती है बच्चों सिक्स बाई सिक्स की, यहाँ पर सिक्स बाई नाइन की है, यहाँ पर सिक्स बाई सिक्स की ही हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर दोनों फिक्स होनी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी आपने चश्मा लगा रखा है। बट यहाँ पर दोस्तों आपका यदि चश्मा नहीं है तो नेचुरल है, तो वहाँ पर रोस्ट आई आपकी आ जाती है सिक्स बाई नाइन पैरामीटर की। समझ में आया सभी को? तो उम्मीद है बच्चों समझ में आ चुका होगा। आगे बच्चों सैलरी की यहाँ पर बात कर लेते हैं, जो आपकी चार साल बाद जो मिलती है वो बच्चों कितना आपको मिलता है। चल रही है सैलरी डिस्ट्रीब्यूशन की सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं बच्चों, तो पे जो आपको मिलता है ना, मैं आपको बता दूं अप्रोक्सीमेट जो बच्चों आपको मिल जाता है चार साल के अंदर चार लाख छिहत्तर सॉरी हाँ चार लाख छिहत्तर हज़ार के आसपास आपको मिल जाता है फर्स्ट ईयर में, ठीक है। देन आपका इंक्रीज हो जाता है बच्चों, वो कितना हो जाता है छः लाख बानवे हज़ार फोर्थ ईयर में, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये तो बच्चों आपका पे है। उसके बाद सेवा निधि के जो थ्रू आपको मिलता है ना, आफ्टर फोर ईयर यदि आप जॉब कर लेते हैं तो आपको मिलता है अप्रोक्सीमेट दस लाख के आसपास, और वो भी मिलता है टैक्स फ्री, ठीक है। टैक्स फ्री का मतलब है इसमें कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है, समझ में आया बच्चों। तो दस लाख आपको आफ्टर फोर ईयर मिलता है, और प्लस में जो आपको जो सैलरी होती है वो मैंने आपको बता ही दिया, पहली साल तीस हज़ार, फिर तैंतीस हज़ार, फिर छत्तीस हज़ार पाँच सौ, फिर चालीस हज़ार। ये चार साल की आपकी सैलरी का जो बच्चों पर मंथ जो रहने वाला है वो कंडीशन है, ठीक है, समझ में आ गया आपको। उसके बाद बच्चों लाइफ इंश्योरेंस भी आपको मिलता है। लाइफ इंश्योरेंस कितना मिलता है, अड़तालीस लाख का मिलता है, और वो भी नॉन कॉन्ट्रीब्यूटरी आप सभी का होता है अड़तालीस लाख का, ठीक है। उसके बाद यदि आपकी डेथ हो जाती है, मान लीजिए इत्तेफाक से यदि कोई जवान शहीद हो जाता है बच्चों, तो उनको मिलता है एक करोड़ रुपया, ठीक है, और वो भी उनकी फैमिली को दिया जाता है। क्लियर। ये आपका डेथ का जो कंपनसेशन जो किया जाता है ना, एक इंसान की जो बच्चों कीमत दी जाती है, यहाँ पर एक इंसान की कीमत ही है ये जो कंपनसेट कर रहे हैं, ये कितना है, एक करोड़ रुपया, ठीक है। उसके बाद यदि आप डिसेबल हो जाते हैं किसी कारणवश, लाइक एन एग्जाम्पल ऑफ यदि आपने कोई बच्चों फाइट की है, कोई वॉर में आप सम्मिलित हुए हैं, या कोई भी कंडीशन मेंटेन हुई है, कोई हादसा हुआ है, अगर आप डिसेबल हुए हैं, सॉरी, अगर आप बच्चों डिसेबल हुए हैं तो उसमें चवालीस, पच्चीस और पंद्रह लाख। अब जो चवालीस लाख मिलता है वो मिलता है सौ परसेंट डिसेबिलिटी पर, ठीक है। जो पच्चीस लाख मिलता है वो मिलता है सेवेंटी फाइव परसेंट डिसेबिलिटी पर, और जो पंद्रह लाख मिलता है वो मिलता है आप सभी का पचास परसेंट डिसेबिलिटी पर, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि आप कैसे डिसेबल्ड हुए हैं। क्लियर है बच्चों? तो ये सारा ओवरव्यू मैंने आप सभी को समझाने की कोशिश की है। अगर आपके समझ में आया हो तो बच्चों कमेंट कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर कर देना, ठीक है। सभी बच्चे क्लास को शेयर जरूर करना। अब मैं आपको बताना चाहूँगा बच्चों आपका सिलेबस के बारे में, ठीक है। सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर बच्चों आपकी साइंस है, ठीक है, देन आपका बच्चों मैथमेटिक्स है, और एक आपका रोल प्ले करता है जी के। अब ये तीनों ही सब्जेक्ट आपके पचास नंबर के आ रहे हैं, ठीक है, तो ज़्यादा इतना हार्ड भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, जो भी बच्चा कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, हालांकि जिस एज में ये वैकेंसी निकलती है उस एज में थोड़े से बच्चे इमेच्योर होते हैं, जो बच्चों हाँ भाई ऐसे ही बिना पढ़े एग्जाम देने पहुंच जाते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप बच्चों इसमें तैयारी करके जाते हैं, अगर आप इसमें दो से तीन महीने, तीन से चार महीने भी पूरे अच्छे तरीके से मेहनत करके जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट आप इस एग्जाम को क्रैक कर जाएंगे, ठीक है। बट ये जो तीन से चार महीने हैं ना, ये बच्चों आपका इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट इफेक्टिवनेस होनी चाहिए। और हालांकि अगर आपको अब इस टाइम में सेलेक्शन लेना है तो आपको बच्चों 99% ही आपको पूरा 100% ही अपनी मेहनत देनी होगी, तभी आप सेलेक्ट हो पाएंगे, क्योंकि कंपटीशन बच्चों सब में है, ठीक है, चाहे ये चार साल की ही वैकेंसी हो, कंपटीशन का लेवल बच्चों इसमें भी हाई है, ठीक है। कोई क्वेरी है तो कमेंट कर देना, आपकी आपकी कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा। बाकी बच्चों मैं आपको बता दूं, अगर आप क्लासेस चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है, कोई भी पेड बैच नहीं आएगा, कोई भी आपसे पैसा नहीं लिया जाएगा, मैं आपको बता दूं, ठीक है। जो भी आपकी क्लासेस होंगी वो फ्री में होंगी और इसी चैनल पर होंगी। तो सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, देन आफ्टर बच्चों आपको कमेंट करनी है सबसे ज़्यादा और क्लास को शेयर करना है। और उसके बाद बच्चों आपके पास एक और ऑप्शन है telegram पर जुड़ने का, ठीक है। telegram पर सभी बच्चे ज्वाइन हो जाना, वहाँ पर आप सभी को सारी क्लासेस की अपडेट भी मिलेगी, पीडीएफ भी मिलेगी, नोट्स भी मिलेंगे और बाकी अन्य जो वैकेंसी आएंगी उनकी जानकारी भी मिलेगी। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आई होप सो सेशन अच्छा लगा होगा।